हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में, जिसके माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि ippb mobile banking app के एक नए प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के बारे में, जो कि इस प्रकार है कि transaction amount exceeds the daily allowable amount limit. पहले हम जानेंगे कि यह प्रॉब्लम कब और कैसे शो करता है। पहले हम अपना ippb mobile banking app को ओपन करेंगे, जिसके लिए आपको 4 डिजिट का एम पिन फिल करना होगा इस एप्लीकेशन का। नेक्स्ट हम यहाँ पर अपना एम पिन फिल करेंगे। देखिए, आपके ippb mobile banking app का होम स्क्रीन ओपन हो गया। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है यूपीआई सर्विसेज और यहाँ पर एक ऑप्शन है सेंड मनी। नेक्स्ट हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए, अब यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन है, जिसके माध्यम से आप किसी के भी पास अदर बैंक में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। नेक्स्ट हम भीम यूपीआई आईडी को सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पर बेनिफिशरी भीम यूपीआई आईडी फिल करेंगे, जिस यूपीआई आईडी पर आपको ट्रांजैक्शन करना है। नेक्स्ट हम रिसेंट ट्रांजैक्शन से सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर डाउन साइड कंटिन्यू को सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट अब यहाँ पर हम अमाउंट फिल करेंगे, जितना अमाउंट हम ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो ईजिली आप यहीं पर फिल कर लेंगे। नेक्स्ट हम कंटिन्यू को सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट कंफर्म कर देंगे। देखिए, जो आपके ippb account से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पे 6 डिजिट का ओटीपी जाएगा। नेक्स्ट हम उस ओटीपी को यहाँ पर टाइप कर लेंगे। नेक्स्ट हम सबमिट को सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है transaction failed, transaction amount exceeds the daily allowable amount limit, kindly initiate और transaction for a lesser amount. Next हम गो टू होम को सेलेक्ट करेंगे। देखिए, यह प्रॉब्लम क्यों शो कर रहा है, पहले मैं आपको अपने अकाउंट का मिनी स्टेटमेंट शो करता हूं। देखिए, यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं कि मैंने आज के डेट पे ट्रांजैक्शन किया हुआ है दस दस हज़ार रुपये का दो बार, जो कि ippb account में लिमिट है कि आप एक दिन में किसी अदर अकाउंट में केवल बीस हज़ार रुपया ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मतलब कि अगर आपको अपने ippb account से किसी अदर के पास फंड ट्रांसफ़र करना हो तो केवल आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ ही ट्रांसफ़र कर पाएंगे एक दिन में। यही आपका मैक्सिमम लिमिट है आपके IPPB account के लिए, और मैंने इस लिमिट को क्रॉस कर लिया है, इसीलिए मेरे अकाउंट से फंड ट्रांसफ़र नहीं हो पा रहा है। नेक्स्ट हम जानेंगे कि कैसे हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। उसके लिए अगर आप अदर बैंक को सेलेक्ट करके फंड ट्रांसफ़र करते हैं तो आप ईजिली एक लाख तक का बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक दिन में। अब मैं लाइव प्रूफ दिखा देता हूं कि कैसे आप अदर बैंक को सेलेक्ट करके आप अपने पैसे को ट्रांसफ़र करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है फंड ट्रांसफ़र, और आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है अदर बैंक्स। नेक्स्ट हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए अब यहाँ पर आप जिनके पास पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उनका easily send to new beneficiary के माध्यम से ऐड करके आप उन्हें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप पहले से उन्हें ऐड किए रहेंगे बेनिफिशरी में तो ईजिली आप यहाँ से सर्च करके उन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर हम अमाउंट फिल करेंगे, जितना अमाउंट हमें ट्रांसफ़र करना है। तो सपोज कीजिए हमको थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ ट्रांसफ़र करना है, तो नेक्स्ट हम यहाँ पर फिल कर देंगे और यहाँ रिमार्क्स में फिल कर देंगे कोई भी चीज़ A B C anything. Next हम कंटिन्यू को सेलेक्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, एक है IMPS और सेकंड है नेफ्ट। अगर आप IMPS के थ्रू पेमेंट करेंगे तो वहाँ पर आपको चार्ज पे करना पड़ेगा, और नेफ्ट के थ्रू अगर ट्रांजेक्शन करते हैं तो यहाँ पर आपको चार्ज नहीं पे करना पड़ेगा, लेकिन जो पेमेंट होगा वो इमीडिएट नहीं जाएगा, एटलीस्ट फाइव या सिक्स आवर्स का टाइम लग सकता है, या फिर मिनिमम हाफ एन आवर्स में आपका ट्रांजेक्शन हो जाएगा। तो आप किसी एक के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम नेफ्ट को सेलेक्ट कर देंगे, नेक्स्ट कंफर्म कर देंगे। देखिए जो आपका IPPB से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर सिक्स डिजिट का OTP जाएगा। नेक्स्ट हम उस OTP को यहाँ पर वेरीफाई कर लेंगे, सबमिट को सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए ईजिली आप देख सकते हैं कि आपका ट्रांजेक्शन सक्सेसफुली डन हो गया। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। So thanks for watching this video.